आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार फ्यूचर ओनलाइन क्लासे सोनपुर में और जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि बिहार डियले डियूटरेंस एक्जाम देर चौविस का फाइनल डिजल्ट जो है जारी हो चुका है और अब हम जो है कॉंसलिंग परिक्रिया को लेकर जो है आप सभी लोगों के मन में बहुत सारे सवाल आ रहे हैं और सारे सवालों का जवाब आपको फ्यूचर ओनलाइन क्लासेस के तरब से दिये जा रहे हैं तो आपसे निवेदन है अगर आप चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को लाइक सेर जरूर कर लेंगे ताकि आपको सारी अपडेट और सारी जनकारी आपको इस वीडियो के माद्यम से मिल सके साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपका कॉंसलिंग जो है कब होगा कॉंसलिंग में कितने पैसे लगते हैं और कॉंसलिंग में कितने जो है कॉलेज का कर सकते हैं यह सवाल आप सभी लोगों के वगण में आ रहा है और लेड़ी हमने बताया है लेकिन फिर बी आप लोगों के द्वारा पूचा जा रहा है इसलिए सारे डावट को क्लियर करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस दिन से शुरुवात होगा counseling, counseling कब से होगा, यह counseling में कितने फी लगते हैं यह सारी जनकारी आप पहुम बताने वाले हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि जो यह आपका counselling है वो कब से start होगा यहाँ पर ध्यान दिजेगा जो यह आपका counselling है तो यह आपका counselling स्टार्ट होने वाला है यह आपका जो है 22 से लेकर 28 जो है जून 2014 के बीच आपको जो है जारी हो जाएगा notice यानि कि इसके बीच आपको देखने को मिलेगा यानि एक counselling करेंगे तो counselling कौन कर सकता है counselling वह बच्चे कर सकते हैं जो डीलेड एक्जाम पास है डीलेड जो है पास है यानि कि वैसे बच्चे जिनका स्कोर कार्ड क्या है ती अगर आप जेनरल OBC EWS EBC है तो आप सभी लोगों का अगर 42 नमर स्पर है पास है तो आप कर सकते हैं वह होना चाहिए यह बच्चे कर सकते हैं अब रही बात कि क्यास जो आपका counselling होता है इसको करने में पैसा लगता है तो हाँ भाई हाँ आपको पैसा देना परता है यानि कि counselling करना है कोई भी अगर बच्चा counselling करेगा तो counselling fee आपको देने पड़ेंगे या counselling fee आपका जो है क् आपर मैं लिख देता हूं लगता है अब कैसे लगता है यह समझेगा तो आप ध्यान दिजिएगा जो बच्चे आपके जेनरल ओवी सी यह जो बच्चे आपके एबी सी वाले है या इडावलू एस वाले हैं समझें इन बच्चों को कितना पैसा लगता है तो 500 रुपीज 50 रुपाई लगता है किटना लगता है मेरे भाई 350 रुपाई लगता है यहां इकार आपके तेन सो 50 रुपाई से लगता है यह इंयंक्गे और उसमें कितने college ले सकते हैं तो जब हम counseling करेंगी तो counseling में हम लोग 5 से लेकर 30 college का चैन कर सकते हैं और मेरे अनुसार आप जो है 30 college जरूर चुनिएगा 30 college का आप लोग चैन कीजिएगा और इसके regarding में आपको बताऊंगा लिस्ट बताऊंगा district बताऊंगा तो आपको परसान नहीं होना है तो इस वीडियो में आपको पता चल गया कि बिहार डीलेड इंट्रेंस एक्जाम 2024 का counseling जो है कब से होगा तो 22 और 28 के बीच में आपको date देखने को मिलेगा साथ ही साथ मैं आपको बता दू notice देखने को मिलेगा और डीलेड पासिंग मार्क्स जो है जिनका 42 और जिनका 36 नमर आ रहा है वहा जो है counseling कर सकते हैं counseling करने में जो पैसा लगता है वो आपका general, OBC, EWS, EWS और EBC को 500 और यहाँ पर आपका HC, ST और PS और Freedom Fighter को 350 वहीं पर आप college जो है कितने चुन सकते हैं तो 30 college का चैन कर सकते हैं वासा करते हैं कि आपको यह वीडियो जो है प्रसंद आया होगा, सारी जनकारी आपको मिल गया होंगे, मिलते है नेक्स वीडियो में, अगर कोई भी सवाल है इस वीडियो के नीचे comment कीजिए, ताकि हम आपके सारी सवालों का जबाब देपाए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोग उसे निवीद दने हैं, चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को लाइक कीजिएगा, सेर कीजिएगा, सस्क्राइब कीजिएगा, बहुत बहुत धन्यवाद, जयाएं जया भारतों के, टेक क्यर